हेलो नमस्कार dear students my name is Mahesh Kushwaha and today I will teach you science of ninth class.
बोल तो यार।
आज मैं आप लोगों को नाइन्थ क्लास की साइंस का अध्याय फर्स्ट पढ़ाने जा रहा हूँ, हमारे आसपास के पदार्थ। पदा यानी कि मैटर इन आवर सराउंडिंग्स। क्या होता है पदार्थ? जो हमारे चारों तरफ जितनी भी वस्तुएँ हैं उनको हम पदार्थ कहते हैं। कुछ भी अगर हम बोलें, कहने का मतलब वो कोई वस्तु जो स्थान घेरती हो तथा उसका कुछ क्या हो, भार हो, यानी कि द्रव्यमान हो, द्रव्यमान हो या फिर उसका कुछ आयतन हो, वो क्या होती है, पदार्थ होती है। देखते हैं हम इसको रीडिंग करते हैं, नाइन्थ क्लास की साइंस है। आपने चारों ओर नज़र दौड़ाने पर हमें विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ नज़र आती हैं जिनका जिनका आकार, आकृति और बनावट अलग-अलग होता है। इस विश्व में प्रत्येक वस्तु जिस सामग्री से बनी होती है उसे वैज्ञानिकों ने पदार्थ कहा है। कहने का मतलब जो भी वस्तु जिस सामग्री से बनी है, यानी कि जो छोटे-छोटे कण होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, पदार्थ कहते हैं। कोई भी सामग्री है जिससे बनी होती है उसको हम क्या कहते हैं, पदार्थ कहते हैं। जिस हवा में हम सांस लेते हैं, जो भोजन हम खाते हैं, पत्थर, बादल, तारे, पौधे एवं पशु, यहाँ तक कि पानी की एक बूंद या रेत का एक कण, रेत का एक कण, ये सभी पदार्थ हैं। ये सभी क्या हैं, पदार्थ हैं। ध्यान देने योग्य बात यह भी है कि ऊपर लिखी गई लिखी सभी वस्तुओं का द्रव्यमान होता है। जो भी आपने ऊपर लिखी गई थी वस्तुएं, यानी कि जो ये बादल हैं, तारे हैं, पौधे हैं, पशु हैं, इनका क्या होता है, कुछ द्रव्यमान होता है। तो इनका कुछ द्रव्यमान होता है और ये कुछ स्थान यानी कि आयतन घेरती हैं। ये क्या करती हैं, इनका कुछ द्रव्यमान भी होता है और कुछ आयतन भी घेरती हैं। प्राचीन काल से ही मनुष्य अपने आसपास को समझाने समझने का प्रयास करता रहा है। भारत के प्राचीन दार्शनिकों ने पदार्थ को पांच मूल तत्वों में वर्गीकृत किया, जिसे पंचतत्व कहा गया। ये पंचतत्व हैं। क्या कौन कौन से पंचतत्व हैं? वायु, अग्नि, जल, वायु, अग्नि, जल, वायु, पृथ्वी, अग्नि, जल और आकाश। ये क्या है, पंचतत्व हैं। उनके अनुसार इन्हीं पंचतत्वों से सभी वस्तुएं बनी हैं। यानी कि जो भी दार्शनिक थे उन्होंने क्या बताया कि जो पदार्थ है वो उनके पांच मूल तत्वों में उनको वर्गीकृत किया गया है, और जिसे हम क्या कहते हैं, पंचतत्व कहते हैं।
वो कौन कौन से होते हैं? वायु, नंबर एक वायु, नंबर दूसरा पृथ्वी, नंबर थ्री अग्नि, नंबर चार जल, नंबर पाँच आकाश। और उनके अनुसार इन्हीं पंचतत्वों से सभी वस्तुएँ बनी होती हैं। कोई भी वस्तु हो, दार्शनिकों के अनुसार इन्हीं पाँच तत्वों से कोई भी वस्तु बनी होती है, चाहे वो सजीव हो या निर्जीव। सजीव क्या होते हैं, निर्जीव क्या होते हैं? यानी कि सजीव हम उन्हें कहते हैं जो आ, कहने का मतलब सांस लेते हैं और खाना खाते हैं, यानी कि जो जीवित प्राणी होते हैं उनको हम सजीव कहते हैं। और बेवस्तु जो जिनमें जान नहीं होती है, खाना नहीं खाते हैं और रिप्रोडक्शन नहीं करते हैं, तो वो क्या होते हैं? निर्जीव होते हैं। उनके लिए ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड ऐसी कुछ गैसेस की आवश्यकता नहीं होती है, उनको हम क्या कहते हैं? निर्जीव कहते हैं। उस समय के यूनानी दार्शनिकों ने भी पदार्थ को इस प्रकार वर्गीकृत किया है। आधुनिक वैज्ञानिकों ने पदार्थ को भौतिक गुणधर्म एवं रासायनिक प्रकृति के आधार पर दो प्रकार से वर्गीकृत किया है। और आधुनिक वैज्ञानिकों ने क्या बताया है कि पदार्थ को भौतिक और रासायनिक सिर्फ दो ही प्रकृति के आधार पर जो है वर्गीकृत किया है। जबकि अगर हम दार्शनिकों की बात देखें तो उन्होंने पाँच तत्वों से वर्गीकृत किया था और बताया था कोई भी वस्तु इन पाँच तत्वों से ही मिलकर बनी होती है। और आधुनिक, जैसे आधुनिक का मतलब मॉडर्न ज़माने में वैज्ञानिकों ने क्या बताया, पदार्थ को भौतिक गुणधर्म और रासायनिक प्रकृति के आधार पर दो भागों में डिवाइड किया गया है, सिर्फ दो भागों में। इस अध्याय में हम भौतिक गुणों के आधार पर पदार्थ के बारे में ज्ञान अर्जित करेंगे। क्या करेंगे इस अध्याय में हम? भौतिक गुणों के आधार पर, जो भौतिक गुण क्या होते हैं उनके आधार पर पदार्थों के बारे में ज्ञान अर्जित करेंगे। पदार्थ के रासायनिक पहलुओं को आगे के अध्यायों में पढ़ेंगे और जो रासायनिक पहलू हैं उनको हम आगे के अध्यायों में पढ़ेंगे। ठीक है, अब देखते हैं वन पॉइंट वन क्या लिखा है, पदार्थ का भौतिक स्वरूप, यानी पदार्थ का भौतिक स्वरूप क्या होता है? पदार्थ कणों से मिलकर बना होता है। जो भी पदार्थ होते हैं वो किससे मिलकर बने होते हैं? अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछने लगे कि पदार्थ किससे मिलकर बना होता है, तो पदार्थ कणों से, किससे? कणों से मिलकर बना होता है। और फिर उसके बाद में इसके बारे इसके बारे में पढ़ेंगे पदार्थ होता क्या है। <clears throat> बहुत समय पहले पदार्थ की प्रकृति के बारे में हम दो विचारधाराएं प्रचलित थीं। यानी कि बहुत समय पहले क्या था, प्रकृति के बारे में दो विचारधाराएँ प्रचलित थीं। एक विचारधारा का यह मानना था कि पदार्थ लकड़ी के टुकड़े, लकड़ी के टुकड़े की तरह सतत होते हैं। लकड़ी के टुकड़े की तरह क्या होते हैं? सतत।
परंतु अन्य विचारधारा का मानना था कि पदार्थ रेत की तरह के कणों से मिलकर बने होते हैं। यानी कि यहाँ पर दो विचारधाराएँ थीं। एक विचारधारा थी वो क्या बता रही थी, जो पदार्थ था वो लकड़ी लकड़ी के जैसे टुकड़े होते हैं, छोटे छोटे टुकड़े होते हैं, इस टाइप से जो पदार्थ है वो सतत यानी कॉन्टिन्यूअस था। और जो दूसरी विचारधारा थी उसका क्या मानना था, उसका मानना ये था कि जो पदार्थ होता है वो रेत की तरह कणों से मिलकर बना होता है। जो रेत होती है, रेत के छोटे छोटे कण होते हैं, आपने देखा है इस टाइप से रेत के छोटे छोटे कण होते हैं। और जैसे ही उसका जो दूसरी विचारधारा थी उसका मानना ये था कि जो पदार्थ बना होता है वो रेत की तरह छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है। आइए अब आइए क्रियाकलाप के द्वारा पदार्थ के स्वरूप के बारे में यह निर्णय करते हैं कि ये सतत है या कणों से मिलकर बना है। कहने का मतलब ये जो पदार्थ है वो सतत यानी कि लकड़ी के टुकड़े की तरह है या फिर कणों से मिलकर। कण क्या होते हैं? बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, उन पार्टिकल्स यानी कि उन्हीं को हम कण बोलते हैं। ये छोटे छोटे बिंदु के समान होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? कण बोलते हैं। तो क्रियाकलाप है, क्रियाकलाप वन पॉइंट वन है। एक सौ एम एल एक बीकर लें। क्या करें? सौ एम एल का एक बीकर लें। इस बीकर को आध, इस बीकर को जल से आधा भरकर जल के स्तर पर निशान लगा दें। हमें क्या करना है, एक बीकर लेना है, इस टाइप से एक बीकर लेना है और इसमें क्या करेंगे, सौ एम सौ एम एल का बीकर लेना है। कितने एम एल का बीकर लेंगे? सौ एम एल का बीकर लेंगे। यहाँ पर मैं समझा रहा हूँ आपको, ये इधर थ्योरी है। तो इस टाइप से ये आपको बीकर लेना है सौ एम एल का। उसके बाद में क्या करना है, इस बीकर को जल से आधा भरकर जल के स्तर पर निशान लगा दें। यानी कि यहाँ तक हमें क्या भरना है, जल भरना है ये, और यहाँ पर हम निशान लगा देंगे। दिए गए नमक और या शर्करा को को कांच की छड़ की मदद से जल में घोल दें। अब हमें क्या करना है, नमक यानी कि कुछ नमक हम लेंगे और वो नमक क्या करेंगे इस बीकर में, या फिर शर्करा यानी कि जो चीनी होती है, कुछ कांच की एक छड़ लेंगे, उसकी हेल्प से इसको हम इसमें घोल देंगे। जब हम इसमें घोलेंगे तो क्या होगा, जल के स्तर में आए बदलाव पर ध्यान देना है। जल के स्तर में यानी कि जल का स्तर यहाँ पर था, जब हम उसमें कुछ चीनी डालेंगे या फिर कुछ नमक डालकर घोलेंगे तो जल का स्तर जो है वो बढ़ जाएगा, यहाँ तक लगभग पहुँच जाएगा। अब यहाँ यहाँ तक भी पहुँच सकता है, वो आपकी डिपेंड करता है, आपकी चीनी की जो मात्रा आपने ली है उस पर डिपेंड करेगा। जल के स्तर में आए बदलाव पर ध्यान दें। फिर आपके अनुसार नमक या शर्करा का क्या हुआ, आपके अनुसार जो नमक या शर्करा थी उसका क्या हुआ, ये कहाँ गायब हो गए, क्या जल के स्तर में कोई बदलाव आया, ये आप अपने अनुसार बताएंगे। इन प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमें इस विचार को स्वीकारना होगा कि सभी पदार्थों के सभी पदार्थ कणों से बने होते हैं। उपरोक्त क्रियाकलाप में चम्मच में रखी गई नमक या शर्करा अब पूरे पानी में घुल गई है, जैसा कि चित्र 1.1 में दर्शाया गया है। चित्र 1.1 देख लेते हैं, उसमें क्या दर्शाया गया है। कहने का मतलब अब इसका तात्पर्य यह निकला है, उपरोक्त जो क्रियाकलाप हुआ है में चम्मच में रखी नमक या शर्करा अब पूरे पानी में घुल गई है। जो आ, हमने बीकर में यानी डाली थी शर्करा या नमक, वो पूरे पानी में क्या हो गई, घुल गई है, जैसा कि चित्र 1.1 में दर्शाया गया है। चित्र 1.1 देखिएगा, ये है, ये 1.1 आपका डायग्राम है और इसमें ये दर्शाया गया है। देखिए यहाँ पर ये क्या लिखा है, जल, जल का स्तर है, नमक मिलाएं, यहाँ पर नमक मिलाएं, जल का स्तर अभी यहाँ पर। फिर जो ये सेकेंड स्टेप में हमने क्या किया, हिलाएं, नमक को हिलाना है। जब नमक को हम हिलाएंगे, ये ऊपर कांच की ये नली है, इसकी छड़ की लाख गुना आवर्धित किए गए जल के कण, ये लाख गुना आवर्धित जो है किए गए जल के कण हैं। फिर उसके बाद में इसमें हमने क्या कर दिया, नमक मिला दिया। तो जल और नमक ये जो हैं, ये नमक के कण जो हैं पूरे जल में इस टाइप से हो जाएंगे, यानी कि घुल जाएंगे इसमें। जब हम जल में नमक घोलते हैं तो नमक के कण जल के कणों के बीच रिक्त स्थानों में समावेशित हो जाते हैं। बच्चों, क्या मैंने कहा, जब हम जो नमक है ये नमक जल में घोल रहे हैं और ये जो जल के कण हैं, ये जल के कण हैं, इनके बीच में कुछ रिक्त स्थान है।
ये जो रिक्त स्थान इसमें देख रहे हो, इनके बीच में जो नमक के कण, ये क्या हो जाते हैं? समावेशित। तो समावेशित यानी कि वहाँ पर चले जाते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से ये हमारा क्रियाकलाप था। अब इसी टाइप से ये जो one point one point two पदार्थ के ये कण कितने छोटे होते हैं, इसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊँगा। आपको अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को बताएँ कि इस टाइप से इस चैनल पर पढ़ाई होती है और हमारे चैनल पर विजिट करें। धन्यवाद।